सावनेर तहसील ही नहीं अपितु ग्रामीण अंचल का मेडिकल हॉस्पिटल nagpur द्वारा संचालित प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर के परिसर में रात के समय अंधेरा रहने से रात बेरात उपचार हेतु पहुंचने वाले मरीज तथा उनके परिजनों को काफी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है।
शहर में स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र तालुका का बड़ा अस्पताल होने के साथ साथ राष्ट्रीय महामार्ग से जुड़ा हुआ है। साथ ही सावनेर, खापा, केलवद आदि थाने एवं सावनेर, जबलपुर, nagpur, छिंदवाड़ा, भोपाल आदि महामार्ग एवं अन्य छोटे बड़े रास्तों पर होने वाले सड़क हादसे, आकस्मिक मौत आदि के साथ ग्रामीण अंचलों से इलाज कराने आए मरीजों की काफी भीड़ लगी रहती है। दिन में तो सब ठीक ठाक रहता है, पर जैसे जैसे रात होने लगती है वैसे वैसे सारे परिसर को अंधेरा अपने आगोश में ले लेता है। आकस्मिक विभाग के सामने तथा परिसर की लाइट बंद होने से डर भरी वीरानी सी छाई रहती है। ऐसे में सड़क हादसा अथवा किन्हीं कारणों से अस्पताल पहुंचने वाले मरीज तथा उनके परिजनों को अंधेरे में काफी परेशानियां उठानी पड़ती है। इस ओर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के अधिकारी कर्मचारियों का ध्यान न जाना भी चिंता का विषय बनते जा रहा है। एक और उचित प्रकाश व्यवस्था न होने से अंधेरा तथा अस्पताल परिसर में फैली घास एवं गंदगी के चलते सांप, बिच्छू जैसे विषैले प्राणियों की उपस्थिति को नकारा नहीं जा सकता। ऐसे में किसी की जान पर भी बन आ सकती है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रपाठक तथा संबंधित विभाग के अधिकारी कर्मचारियों से नागरिकों ने ये शीघ्र ही बंद पड़े लाइटों को दुरुस्त कर क्षेत्र में रात्रिकालीन प्रकाश की व्यवस्था करने की मांग की है। इस संदर्भ में हमारे स्थानिक संवाददाता ने प्राथमिक ग्रामीण स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र की प्रपाठक डॉक्टर मंजूषा ढोबड़े से बात करने पर उन्होंने बताया कि लाइट बंद होने की जानकारी उन्हें प्राप्त हुई है तथा निजी तौर पर बिजली के कार्य करने वाले को उक्त कार्य करने के आदेश दिए जा चुके हैं तथा एक दो दिन में उक्त अंधेरे की समस्या का समाधान करके परिसर में बंद पड़े लाइट शुरू कराकर उचित प्रकाश व्यवस्था किए जाने का विश्वास उन्होंने दिलाया। INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।